देखिये भारत एट नाइन काबेंद चौहान के साथ इसे मैं आज पूरा दिल इत्टफाक के दौर से बुज़रा सबसे पहला इत्टफाक कि पंजाब के मुख्य मंतरी चन्नी सहाब को लगता है कि प्रधान मंतरी की सुरक्षा में जो चूक हुई है वो इत्टफाक है साथ ही साथ सबको ये लगता है कॉंग्रेस की चन्नी सहाब प्रधान मंतरी के साथ नहीं थे ये इत्टफाक है चन्नी सहाब आज डर रहे थे कि उनके साथ जो लोग थे वो दरसल कोरोना पॉजटिव मिले है तो वो नहीं जा पाए ये इत्टफाक था ग्रह सचेवर प्रधान मंतरी के साथ नहीं थे इत्टफाक था डीजीपी साथ प्रधान मंतरी के साथ नहीं थे इत्टफाक था चन्नी सहाब प्रधान मंतरी के साथ नहीं थे इत्टफाक था प्रोटेस्टर्स को रास्ता जिससे बज़ जा रहे थे उस के साथ ही साथ CM, DGP, ये कोई भी प्रधान मंतरी के कॉन्वाइ में शामिल नहीं था, ये भी इत्फाक था, प्रोटोकॉल क्यों टूटा, किस वजह से टूटा, जानकारी लीक कैसे बुई, नहीं बता पाए, इत्फाक था, 20 मिनिट तक पुलिस प्रोटेस्टर्स को नहीं प्रोटेस्टर्स वहाँ पर पहुँच गए, जबकि सारा रास्ता तो क्लियर होना था, ग्रीन कॉरिडर होना था, इत्फाक था, प्रोटेस्टर्स को, किसान प्रदर्शन कारियों को रास्ते का पता था, इत्फाक था, हाई रिस्क था, और कॉंग्रेस में, आज हाई कुछ समय पहले जब प्रधान मंत्री के काफिले में प्रधान मंत्री की सुरक्षा को देखते हुए उनकी गाड़ी को जब प्रमोट किया था, गाड़ी थी Mercedes Maybach S560 Pullman Guard, तो कॉंग्रेस के लोग लाइक परिशान, खेर वो एक इत्फाक था, प्रधान मंत्री की सुरक्षा को बढ़ाने की बात की गई, तो कॉंग्रेसियों ने कहा कि मनमुहन सिंग साहब तो Ambassador बेभी चल लेते हैं, आप क्यों नहीं चल लेते हैं, सुरक्षा क्यों बढ़ा रहे हैं, खेर इत्फाक था, दर्शकों जो भी इत्फाक हुए, इन इत्फा की सवाल ये है, पहला सवाल, क्या कॉंग्रेस ने अब सारी हदें पार कर रहे हैं, ये सवाल है, थोड़ी देर लगेगी, तो सोचें और समझें, रास्ट्रपती पंजाब सरकार को बर्खास्त कर क्या उधारण सेट करेंगे, ये जरूरी है, अभी बताऊंगा कैसे, चूक ती या सोची समझी, साजश, ये भी सोची, थोड़ा सवाल, सोची, इसके साथी, देश को जलाने की साजश किस की है, सोची, जरूरी है, सम पॉइंट समरा हुए, ठीर दिए, अग्ला सवाल, पि-म को खरोच भी आती, तो उनका क्या होता, सोची, अग्ला सवाल, प्रदान मंत्री की सुरक्षा क्या मजाख? Is there a kind of joke of PM security? अब दर्शको पंजाबियों का नाम कौन खराब करना चाहता है? ये भी एक बड़ा सवाल ये सब सवाल क्या कॉंग्रेस अब सारी हदे पार करती है? तो ये मेरे सवाल अब सवालों पर विस्तार से बात करता हूँ अगर प्रधान मंत्री मोधी को खरोच भी आ जाती तो परिणाम सुरू क्या हो सकता है? आप सोचें, सोचें, मैं बता हूँ जब इंदरा गांधी जी का assassination हुआ था उसके बाद सिख विरोधी दंगे हुए थे उस वकत था जब प्रधान मंत्री बने राजीव गांधी साहब उन्होंने कहा कि जब बड़ा पेड़ गिरता है ना तो हल चल आती है तो अगर आज प्रधान मंत्री मोधी करता जरा सावे, जरा सावे कोई भी अनफॉर्चिनेट कुछ भी हो जाता है क्या हुशन सोचे तो देश को जलाने की साजिश किसकी है ये बड़ा सवाल पैरा करता है दर्श को जो कुछ मैंने बताया उसके साथ ही एक और चीज़ आपको बताता हूँ की प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी की आज फिरोजपुर वो पहुँचे थे, फिरोजपुर में उनकी रैली हो दी थी, लेकिन हुसैनी वाला जब वो पहुँचते हैं तो हुसैनी वाला है सामने किसान प्रदर्शन कारी खड़े प्रोटेस्टर्स, उनको रूट का कैसे पता, पुलिस न उनको आने कैसे दिया, यह सब सवाल है हाला कि पंजाब के मुख्यमंत्री साहब के लिए महस इत्तफाक है इत्तफाक था, लेकिन फिरोजपुर के SSP साहब को सस्पेंड कर दिया लोगों ने कहा रहे, इत्तफाक था, तो फिर सस्पेंड क्यों किया अपिर आज बोले, अच्छा, ठीक है यूटर्न बारा, सस्पेंड्शन कैंसल कर दिया वाज बड़े इत्तफाक था, लेकिन जिस चीज के साथ मैंने शुरुआ की चूक हुई प्रधान मंतरी की सुरक्षा के साथ चूक हुई है क्या चूक होने के बाद क्या कोई छूट दी जा सकती है कितना गंभीर ये मसला है ये कोई पार्टी के नेता की सुरक्षा में हुई चूक का मामला नहीं है ये प्रधान मंतरी की देश के प्रधान मंतरी की चूप का मामला है, मेरे प्रधान मंतरी की चूप का मामला है, आपके प्रधान मंतरी की सुरक्षा में चूप का मामला है, राहुल गांधी के प्रधान मंतरी की सुरक्षा की चूप का मामला है, सोनिया गांधी जी के प्रधान मंतरी की सुरक्षा पर चर्शा करेंगे लेकिन उससे पहले आपको बीजेपी और कॉंग्रेस क्या कुछ कह रहे हैं इसको सुनवाते हैं एक तरफ मुख्य मंत्री उत्रप्रदेश की योगी आदितनाथ साहब होगे और दूसरी तरफ होगे रड़वी सुर्जेवाला साहब सुनवाइगा हमारी लोक प्रियनेता और देश के मानने प्रधान मंत्री जे कि सुरक्षा के साथ जिस प्रकार की गंभीर चूक आज पंजाब के अंदर हुई है वो अच्छम्य है और यह एक सरारत भरा पूर्ण पंजाब सरकार की और कॉंग्रेस की एक दुरभी संदी को प्रदर्सित करत कि देश इस प्रकार की किसी भी साजिस को सफल नहीं होने देगा कॉंग्रेस को और पंजाब सरकार को देश की जंता से माफि मांगनी चाहिए आज जब पंजाब में भीर जमान नहीं हुई कुर्सियां खाली पड़ी थी तो प्रधान मंत्री जी ने आखिर में इंतजार कर अपनी रैली के इसल कर देए अब अगर भारतिय जंता पार्टी के लोग राजस्थान से हरियाना से पंजाब से भीड नहीं जुटा पाए क्योंकि भारी विरोध किसान वरक में आम जन्मानश में महेंगाई और किसानों के साथ जो सोतेरा वेवार किय जा रहा है उसको लेकर है भाजपा के विरूद तो अब उल्जलूल बातें की जा रही है लेकिन उनके वहां तक पहुचने से पहले ही सडक मार्ग पर कुछ प्रदर्शन कारियों ने अवरोधक लगाकर रास्ते को जान कर दिया हाला कि ऐसा होता नहीं कभी मैंने नहीं सुना पहली दफ़ा सुन रहा हूँ और सुना भी रहा हूँ प्रदान मंत्री अपने सभास्तल तक पहुच भी नहीं सके और वहीं से बापस लोटने का उन्होंने फैसला कर दिया उसके बाद एरपोर्ट बटिंडा एरपोर्ट के जो अधिकारी हैं उन्होंने बताया कि प्रदान मंत्री मोधी ने जाते वक्त कहा है कि अपने मुख्यं मंत्री को धन्यवाद कर जयेगा की मैं वापस जंदा छबा यह शpetto इन शब्द के अगर माएने निकाले के अगर इन शब्द को डिकोडAK करें के तो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा हो जाहे और कारिकर सक्सार्च उन् डिकोड़ नहीं करूगा आपकी बुद्धी स्थर्व पर छोड़ता हूँ कि आप क्या समझते हैं लेकिन आपको बता दू कि भाजपा के राश्टर देर्शन जगत प्रकाश नडड़ा जेपी नडड़ा साहब ने कहा है यह दुखद है कि पंजाब के लिए हजारों करोड की विकास परियोजनाओं को शुरू कर रहे हैं लेकिन हम ऐसी घटिया मानसिक्ता को पंजाब की तरक्की में बाधत नहीं बनने देंगे और पंजाब के विकास के लिए प्रयास जारी देंगे तो यह सब कुछ कहा है साथी साथ कौंगरेस की तरफ से क्या कहा गया है आप देश के किसानों से नहीं मिले कुरसियां खाली थी कुरसियां खाली थी इसलिए वापस लोड़ कै शायद उन्होंने वो तस्वीरे नहीं देखी जहां पर रास्ते को ब्लॉक या हो सकता है इत् प्रधान मंत्री मोदी जी खो लगा कि सभा में तो कुर्सियां खाली है तो चलो वापस चलते हैं अब वापस चलने के लिए क्या करेंगे तो वापस चलने के लिए जूट बोल देते हैं कि दरसल सुरक्षा में चूंगे, ठीक है, तस्वीरे भी जूट बोलते हैं, तस्वीरे खुद बना ली जाएगे, विसानों को खुदी बुला लेगे, प्रोटेस्टर्स को खुदी बुला लेगे, चन्नी साहब से कह देंगे कि आजाना मत, चन्नी साहब तो इनकी बात मात द है, तो आज बहुत इत्तफाक हो, सुभै से लेकर, शाम इत्तफाक की इत्तफाक होके रहे, हमारे साथ दो महमान जुड़े गे, लेकिन उससे पहले हिमन्त विश्वा साहब ने भी कहा है, ये शर्म की बात है कि पंजाब के कल्यांड के लिए विकास युजनाओं को की बीजेपी से हैं और शातिसायत अभूदेव शर्मा जी है, आप कॉंग्रेस हैं, भूदेव शर्मा जी आप से शुरुवात कर दो, आपको कैसा फील हो रहा है, बड़ा प्रैक्टिकल सवाथ, कैसा फील हो रहा है, क्योंकि जिस राज से आज देश के प्रधान मंत्री को वापस लोटना पड़ा, एरपोर्ट पर ये कहना पड़ा कि मैं वापस जंदा जा रहा हूँ, उस राज का शासन आपके हाथों में है, आप कैसा फील कर रहे हैं, या किसी पार्टी की बात नहीं है, प्रधान मंत्री की बात है, जिस राज में आपकी सरकार है, उसकी बात ह और उस राज की, आप उस राज के अंदर प्रधान मंत्री को सुरक्षा नहीं दे सकते, समझ रहे हैं इस बात की गंभीरता को, आप प्रधान मंत्री को एक राज में सुरक्षा नहीं दे सकते, और इतने सारे प्रोटोकॉल्स तोड़ दी गए, कैसा महसूस करते हैं? बिल्कुल देखिये, मुझे लगता है कि अगर आपने चन्नी साब को अच्छे से सुना होता है, मैंने काफी इत्फाक आपके जब से आपने डिवेट को इस्टाट किया, मैं बहुत दिर से सुन रहा था, आपने इतने इत्फाक गिनाए, लेकन उन इत्फाकों के बारे में आ जो आपने डिवेट सुन होने से पहले कम से कम देर सो से दो सुन भूल दी होंगे इत्फाक, अब मैं आपके बताता हूं कि सबसे बड़ी बात यह है कि अब तक जितने भी वीडियो आए, जितने भी नीज चलनों पर आए, किसी में उन किशानों को नहीं बताया जो प्रद जो कि जब हांदोरान खतम किया गया था तब इनों एक हाता कम SIT बनाएंगे, SIT बनाएंगे, उनके NSP को लेकर के, उनके और भी जितनी मांगा कि उनके सब आज तक कोई कारवाई नहीं हूई, तो पंजाब के किशान उन से बाप करना किते हैं, अगर उनका अधिकार है, प जैड जेटे और मैं आपके जानकारी के लिए आपको बता देता हूं, का आपको इंद्रा गांदी जी का नाम लिया, इंद्रा गांदी जी की अक्या के बाप, SIT बनाई गई थी, उनने शोठासी बनाएगी थी तरुकिया, एक सेचिन रूदाय दूदी। आप पूरी बात आपने सुनी नहीं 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 पहले आप पूरी बात सुनिए इंद्रा गांदी जी के अट्रा के बाद स्पीजी बनाई गई जो आप बोलें उटके सारे इत्रफाकों के जवाम बिलेंगे आपको एक स्पीजी परेंदा मंतरी के अगहर थी आप परिंदा भी पर नहीं मार तक्ता हुआ हुआ है जी नहीं कर सकते हैं आप राधी सरकार की जिन्देवारी मान रहे हैं चन्मी भी ने बेस कॉन्फरेंस में आकर के क्लियर किया कि तीन बजे तक उनकी शुरच्छा को लेकर के यहां उनका रूट का उसको बदला गया तुरंट की तुरंट बदला गया और उसके बावजीद भी वहां से चार-पांट किलो मेटर दूर किसाना अंदुरंग कर रहे आप सारी बाता सुनिए जब आपको रेली में आपको पता चला को बोड़ी पड़ी हुई है पुर्शिया तो आप पहें उसको शुरच्छा को लेकर के बनाईए अरे यह शरम के मरने वाली बात है कि हमारे देश के प्रदा मंत्री की शुरच्छा में परिंदा या पर नही नेता की बात नहीं है अईसे पस्चम मंगाल के कितने बीजे पी नेताओं पर हमले हुए उसकी बात बात में करेंगे नेताओं की बात नहीं है पुर्दान मंत्री की बात है अरे पंजाब में तो सरकार है ही नहीं चलिए बहुत अपने एक बार अपने ग्रह मंत्राले पर सवाल नहीं उताया ग्रह मंत्राले ने बुला लिया है बाकी आपने कहा अच्छी बात है आपने कहा कि शरम आनी चाहिए कि प्रधान मंतिरी की सुरक्षा में चूक हुई है चरणजीत सिंग्चनी के लिए आप यह बोल गए ठीजाब में प्रेसिडेंट रूल लाग हुए एक सकंड मुझे शायद गडबड हो रही है इतफाक हो सकता है अशुरी साही जी सब पूछ लेता हूँ अशुरी साही जी ये कह रहे हैं कि फिरोजपूर में जो कुछ हुआ सुरक्षा में चूक हुई है उसके लिए ग्रह मंत्राले जिम्मेदार है मतलब प्रेसिडेंट रूल लाग हुए इनकी नजर में पंजाब में मेरे पास ऐसी कोई जानकारी है नहीं है अशुरी साही जी थोड़ा साथ थोड़ा सा उतेजित नाराज भी है खुछ से भी नाराजगी है और डिफेंड करना पड़ जाए और यह आपकी मजबूरी हो तो हो जाता है कोई नहीं अशुरी साही जी पर आपे अशुरी साही जी भुदेव शर्मा जी का कहना है इसमें पूरी पबलिक को विरोध करने का अधिकार है आग देस्ट में लोगतंत्र ने बतावा है कि आप इतने भी बड़े ताना सा हो जाईए एक साल तक किसानिया पड़ा रहाता है अब पुरानी स्क्रिप्ट क्यों रट नहीं है ठीक है यह पुरानी स्क्रिप्ट है रो तो जिम्मेदारी नहीं है तो गलती तो ग्रह मंत्रा लेकि ऐसा कहता है देखे चावान साब आपने बहुत सही सब्द और बहुत मौजूस सब्द दो सब्द उठाए इस्तिपाक और क्यों कि इसको हमारे भुदेव जी ने अभी जिस तरीके से एक तरह से मैं यह कहूंगा कि बेशर्मी के बैयान दिये मैं पॉलिटिकल कोई भी बात नहीं करूंगा आज प्रधान मंत्री आपने इसने बढ़िया तरीके से डिस्पाइप किया कि प्रधान मंत्री देश का होता है स्पीजी सुरक्षा है मुझे कई जगा बार बार पूरा दिन चला है सब को कहने कि आवसेटा नहीं लेकिन भुदेव जी साइज अनभिग्य है कि एक चूक ये होती है इत्फाक का जबाब दिया मैं चूक की बात बता रहा हूँ जब कोई भी पाने प्रधान मंत्री देश का जिस राज्य में जाता है वहां का वो इस्टेट किस्ट होता है स्पी जी सुरच्छा कवर होती है लेकिन लोकल पुलिस उसको असिस्ट करती है आज दो तीन और इत्फाक और चूक हुई है उसको चूक मानिया इत्फाक मानिये मैं आपको कह देता हूँ मानिय प्रधान मंत्री देश के हिंदुस्तान के हैं वो जा रहे हैं और वो भी उस राजी में जा रहे हैं और उस जगह पे जा रहे हैं जहां से पाकिस्तान का बार्डर लगबग 40-50 किलो मिटर से नजजीक है वहां पर एक पुर्व मुख्यमंत्री बेयन सिंग की किस तरीके से हत्या हुई ये देश ने देखा इंद्रा जी के हत्या का नाम अपने लिया उसके बाद क्या हुआ आज उनके प्रोग्राम को जो की स्पी जी और राजी सरकार के बीच में होता है ये प्रोग्राम की कौपी कहां से कांग्रेस कारे करताओं के हाथ लगी ये कौन सा इत्तिफाक था चन्नी साहब के बारे में अभी हमारे भोदेव भाई ने कहा चन्नी साहब ने क्या कहा पहले? पहले कहा कि हम कुछ लोगों के संक्रमन में आने के कारण अपने आपको आई को लेट करते हैं और आज जब वो प्रेस कांफरेंस में आउतरित हुए मास्क नहीं था ये किये है इसके बाद आईए आपका यूआ जोश आपके यूट कांफरेंस के अध्यक्ष देश के परधान मंतरी को कह रहे है माननी मोदी जी हाउ इस जोश यानि कि क्या कैसा लगा तो अब इसमें इन तीनों इत्फाकों में मैं क्या खोज रहा हूँ मैं क्या देख रहा हूँ कि जान बचाने का काम किया है और प्रधान मंतरी जी अरे बुदेव जी आप जब बोल रहे थे आप जब बोल रहे थे शुनी जी सुन रहे थे सुन याज सुनी जे थोड़ा सा अच्छा बोखलाहत आप लोगों की है तो अच्छा इसको भार रखिये फ़र भैरे से सुनी है यह तो जनता बताईगी कि किसकी गोखलाट है और आज की जनता ने आपकी रेली में बताया जी है कि जनता में जे जादिक माँ पुलिस दस हजार पुलिस वालों के होते हुए सुरच्छा कर्मियों के होते हुए बोदेव जी बोदेव जी ठीक जवान साथ एक म्यूट का बटन आपके पास भी होता है इनका म्यूट कराइये पहले मैं म्यूट करके बैठा रहा हुए कि मेरी आवाज ना जाए देखिए दूसा मैं ये कहना चाहूँगा कि कांग्रेश के लोग वो कागज कैसे पा गए दस हजार पुलिस कर्मियों की बात ये कर रहे हैं वीडियो आए है वो पुलिस कर्मी उरही जो परदरसंकारी से उनके साथ चाय पी रहते ये कौन सा इत्फाक था वो चाय पी रहते और उसके बाद आई ये देश का परधान मं कि बावजूत माननी परधान मंत्री ने अपना रूट नहीं बदला वार भार रूट बदला गया आप देखें रूख जाए नर मैं रूख जाए एक बाद बताओ न्यक्साब ने आपको भी बताया था गया दूदेव जी आपको भी बताया था दिए डीजी साब में पटा रहा है जो डूनी हु़ साथ आपने चाहते हैं अनहीं जो नए तो भूदेव जी अशुनी जुरुकिया चाहनी नहीं है ठीक है चन्नी अश्वुनी जी आज जो जलते सवे पर आप लोग बैठे है न देश की सुरक्षा के साथ लेकिन एक चीज है एक चीज यहां पर रुख रहा हूँ अश्वुनी जी कुछ भी हुआ बेफलता हुई कुछ भी हुआ गडबड हुई है जाच होगी मैं तो कहता हूं कि भांटत्री की सुरक्षा में चूक हुई है बहुत बड़ा मस् correlation लेकिन आप चवनी नहीं करेंगे उज नहीं करेंगे उनका नाप चनी हैघाऊ चनी मत कहिए चनी गई ठीक है कि test crawa मैं आपके बास से सहमत हूँ, मगर इस तरीके की प्रवक्ता अगर बैठेंगे जो देश के परधान मंत्री तो भार्ती जंता पार्टी के नेचा ने वो देश के परधान मंत्री भी हैं प्रधान मंतरी आपके प्रधान मंतरी आपके प्रधान मंतरी है राहूल गांधी आपके नेता है राहूल गांदी आपके नेता है राहूल गांदी के सुरक्षा में चूप होती है आपको बुरा लगता है राहूल गांदी के सुरक्षा में चूप होती है आपको बुरा लगता है प्रदान मंतरी के सुरक्षा में चूप होती है आपको बुरा लगता है प्रदान मंतरी के कि बिखने अब कर दीजी अब कर झाले औज शबस इप सब्सक्राइब अज आप कि आज आपकी भुदेव साब एक सवाल आपसे यह है कि आज आपके यूथ कॉंग्रेस के जो लीडर है प्रेसिडेंट है आपके उन्होंने कहा हाउस दा जोश थीक है उस पर आपसे बात चीत हो की बात थीक है कुछ दिनों पहले आपका पूरा यूथ कॉंग्रेस सब कॉंग्रेस वाले मीम बना रहे थे आलोचना कर रहे थे क्रिटिसाइज कर रहे थे कि प्रधान मंतरी के कॉनवय में जो गाड़िया चलती है उसमें प्रधान मंतरी की जो गाड़ी है उसको प्रवोट क्यों किया गया उसमें प्रधान मंतरी को नई गाड़ी क्यों दी जा प्रदान मंत्री की और फुक्ता होनी चाहिए और फुक्ता होनी चाहिए आज गाड़ी समस्या खड़ी कर सकती मर्सेडीज में बैक थी उस पर आप कुछ नहीं कर सकते प्रदान मंत्री की तो पुरक्षा के साथ खिलवार करें गया अलग अलग मसलों को एक मसला मत बनाईए जो दमाजी है बढ़ेरा साथ वो एस्पीजी को लिये थे किस हैसी ते लिया था हूनों ने अग्षा समय बड़ा दर्द हो गया था जब उनकी स्पीज शुरक्षा अटाई गई थी आज आप यहां पर बैट के बहुत कर रहा है तो जो आप यहां पर बैट के बहुत कर रहा हैं समय की कमी के कारण यही रोक रहा हूँ बहुत बहुत शुक्रिया भुदेव शर्मा जी आपका भी अश्वनी साही जी आपका भी तो आज चर्चा बस इतनी सी थी कि हमारे देश के प्रथान मत पाकिस्तान बॉर्डर से 10-15-20 किलो मीटर दूर है और उनका काफिला चल रहा है ऐसे बहुत सो-कॉल्ड प्रोटेस्टर्स सामने आ जाए बीजी पी है नहीं ग्रैस अचेफ है नहीं चन्नी फोन नहीं उठा रहे हैं क्या साजिश्टी यह मैंस इत्तफाक सोचेगा पिलाल कलेश शुक्रिया कले पर फिर आपसे मुलाकात हो देखिये भारत एट-9 काबेंदर चौहान के साथ